अच्छी गुलामी है, घर का काम करते करते ठक जाओ, लेकिन ताने सुन्य को मिलेंगे, अब कल को घर में बैठे बैठे लड़की भूड़ी हो जाए, तो दुनिया तो यही कहेगी न, कि बिन माबाप की बच्ची का ध्यान नहीं रखा, अब क्या करूं, कितने जतन से रिष् पसंद नहीं आता, किसी के लिए वजन भारी हो जाता है, बड़ी दादी, हमारी तो कट गई, किचिन में काम करते करते, लेकिन इन लोग की ना कटने वाली, और आजकल के लड़के, उन्हें तो स्मार्ट अपडेट लड़की चाहिए, किचिन में काम करने वाली लड़की नहीं चाहिए अरे इतना छोटा सा छूट बोला था कि महरानी किसी को पसंद आ जाए तो बार आगे समहाल लेंगे लेकिन क्या करो अरे मुझे कोई प्राइज नहीं मिलने वाला शादी करा के फिर भी लगी हुई हूं पता नहीं क्यों अरे सोचती हूं बिन माबाप की बच् क्लास फैमली लड़कों की लाइन लगी हुई नहीं है अरे दस बार कहा है थोड़ा स्मार्ट बनके रहा करो अपडेट रहा करो थोड़ा वजन पर कंट्रोल रखो लेकिन किचेन के काम का से फूर्चती नहीं मिलता सोचा था इस बार बात बन जाए किसी तरह से लेकिन नहीं हमारे परिवार वाले तो हरिश्चंद्र के वंशज होकर पैदा हुए है ये भगवान किसी तरह से इस लड़की का बेड़ा पार हो जाए तो गंगा नहाऊ जाके